गुड मॉर्निंग बच्चों, पिछली टर्न पर मैंने class 4th में हिंदी का चैप्टर 12 पढ़ाया था, जिसका नाम था चित्रकार और शेर। तो हमने ये सारा समझ लिया था। इसके बाद इसके शब्द अर्थ और प्रश्न उत्तर भी कर लिए थे। अब इसके आगे इसके exercise work में सबसे 1 नंबर पर दे, अ, गा नंबर पर दे रखा है, सही उत्तर पर राइट का चिन्ह लगाइए। तो देखिए, चित्रकार सुनसान जंगल में क्या कर रहा था, तो हमने पढ़ा था चित्र बना रहा था। जंगल में चित्र बनाते समय चित्रकार के पास कौन आया, तो ये भी हमें पता है, शेर आया था, तो शेर को राइट टिक लगाएँगे। फिर इसके बाद तीसरा देखिए, जंगल में झील के किनारे क्या लगी थी, तो झील के किनारे नाव लगी थी, तो नाव पर यहाँ टिक लगाएँगे। फिर देखिए, कविता की पंक्तियों को पूरा करो। चित्रकार सुनसान जगह पर क्या आएगा, बना रहा था चित्र। फिर दूसरी लाइन में देखिए, इतने में ही वहाँ आ गया यमराज का मित्र, ऑलरेडी लिखा हुआ है। फिर देखिए, फिर उसको कुछ हिम्मत आई तो क्या आएगा आगे, देख उसे चुपचाप, बोला सुंदर चित्र बना दूँ, बैठ जाइए आप। तो इस तरह से हम इन लाइनों को पूरा कर लेंगे। फिर यहाँ फिलअप्स दिए हैं, तो इसमें से शब्दों को भरना है। तो चित्रकार डैश जगह पर चित्र बना रहा था, तो यहाँ आएगा सुनसान। शेर अपनी डैश घुमाकर चित्रकार की ओर बैठ गया, तो यहाँ पीठ आएगा। शेर को देखकर चित्रकार के डैश उड़ गए, तो यहाँ होश आएगा। जंगल में चित्रकार के सामने डैश आ गया, तो यहाँ शेर आएगा। फिर इसके बाद देखिए, रेखांकित शब्दों के पर्यायवाची शब्दों से रिक्त स्थान भरिए, यानी चित्र को और क्या कहते हैं वो आपको यहाँ लिखना है, पृथ्वी को और क्या कहते हैं वो यहाँ लिखेंगे, मित्र को और क्या बोलते हैं वो यहाँ लिखना है। पर्यायवाची एक जैसे शब्द, समान अर्थ वाले शब्द। तो देखिए, उसका चित्र अच्छा था पर मेरी डैश भी ठीक थी, तो यहाँ पर चित्र को और क्या कहते हैं, तस्वीर, तो यहाँ मेरी तस्वीर भी ठीक थी। इस पृथ्वी पर अनेक शेर हैं, तो इस धरती, पृथ्वी को और क्या बोलते हैं, धरती, तो इस धरती पर भी पर भालू भी हैं। आज मेरे मित्र, आज मेरे सभी मित्र आए पर मेरा वह डैश नहीं आया, तो मित्र को कहते हैं दोस्त, तो यहाँ दोस्त आ जाएगा। फिर देखिए, कुछ मुहावरे दिए हैं यहाँ पर जिनके प्रयोग करने हैं। चेहरा खुल, खिल उठना यानी खुश हो जाना। मनपसंद खिलौना पाकर बच्चे का चेहरा खिल उठा, तो देखिए खिल के बाद में उठा मैंने यहाँ बीच में लिखा है, आप अच्छे से देखिए यहाँ पर बीच में यहाँ लिखा है। <clears throat> फिर देखिए कान भरना यानी चुगली करना, तो देखिए इसका मैंने लिखा है मेरी बहन मेरे खिलाफ माँ के कान भरती रहती है। फिर देखिए लोकोक्तियाँ दिए हैं, उनके भी अर्थ यहाँ लिखे हुए हैं, प्रयोग आपको लिखने हैं। तो देखिए, आजकल नौकरी कम होती है और पाने वाले अधिक, यह तो वही बात हुई एक अनार सौ बीमार, यानी एक अनार सौ बीमार का अर्थ होता है चीज़ कम पर चाहने वाले अधिक। तो इसी तरह हाल नौकरी का भी है, नौकरी कम होती है और नौकरी चाहने वाले लोग ज़्यादा होते हैं, तो यह एक अनार सौ बीमार वाली बात हुई। फिर देखिए दूसरा मुहावरा है खोदा पहाड़ और निकली चुईया, इसका मतलब होता है आशा के अनुकूल फल ना मिलना, मतलब जो हम चाहते हैं वो हमें ना मिले। तो देखिए खजाने <clears throat> के लालच में सारा घर खोद डाला लेकिन निकला सिर्फ एक सिक्का।
इसे कहते हैं खोदा पहाड़ और निकली चुईया। तो देखिए मैंने इसको यहाँ से कंप्लीट कर रखा है, ये थ्री थ्री लाइन्स में कंप्लीट किया है मैंने। फिर देखिए यहाँ पर अगले नंबर पर दे रखा है, निम्नलिखित शब्दों में अनुस्वार यानी अंकी बिंदु और अनुनासिक यानी चंद्रबिंदु का प्रयोग करके प्रयोग कीजिए। तो देखिए उकड़ू उकड़ू में यहाँ चंद्रबिंदु आएगा, जंगल में अंका बिंदु आएगा जाके ऊपर, मूंद कर में माँ के ऊपर चंद्रबिंदु आएगा, सुंदर में अंका बिंदु आएगा, आँख में चंद्रबिंदु आएगा आ के ऊपर, सिंचाई में सा पर अंका बिंदु आएगा, झुंझलाहट में अंका बिंदु आएगा, कंगाल में अंका बिंदु आएगा, सैंतीस में अंका बिंदु आएगा। फिर देखिए <clears throat> डैश फुटबॉल खेलता हूँ। तो देखिए यहाँ पर आएगा मैं, यहाँ ऑप्शंस तीन दे रखे हैं, मेरा, मैं, हम। तो मेरा या हम तो नहीं आएगा। यहाँ पर मैं फुटबॉल खेलता हूँ के साथ हमेशा मैं का प्रयोग होता है। तुम्हें बुला रहा है तो यहाँ पर आएगा वह वह तुम्हें बुला रहा है। तो देखिए यहाँ कब आओगे, क्या आगे आएगा आप, आप यहाँ कब आओगे। बाहर डैश खड़ा है तो बाहर कोई खड़ा है, डैश कल आएगा मैं, वह कल आएगा। फिर इसके बाद देखिए विराम चिन्ह लगाने के लिए दिए हैं, तो क्या खा रहे हो ये प्रश्न है, इसलिए प्रश्नवाचक चिन्ह आएगा। मेज़ पर किताब, कॉपी और कलम रखी है, तो किताब कॉपी के बीच में अल्प विराम आएगा, यहाँ पूर्ण विराम आएगा। रमेश, दिनेश, चंदन और सोहन पढ़ रहे हैं, तो और से पहले जितने भी मित्रों के नाम हैं उनके बीच में अल्प विराम आएगा, जैसे रमेश के बाद अल्प विराम, दिनेश के बाद अल्प विराम और यहाँ लास्ट में पूर्ण विराम आएगा। मुझे नींद आ रही है, वाक्य ख़त्म हो गया तो यहाँ पूर्ण विराम आएगा। हमारे स्कूल में अंग्रेजी, हिंदी, गणित व विज्ञान पढ़ाए जाते हैं, तो अंग्रेजी के बाद अल्प विराम, हिंदी के बाद अल्प विराम, यहाँ वाह है इसलिए यहाँ नहीं आएगा और लास्ट में यहाँ पूर्ण विराम आ जाएगा। फिर देखिए <clears throat> इसमें से करना क्या क्या है आपको, तो यहाँ पर कविता की पंक्तियाँ पूरी करो इसको, उसके बाद में ये यहाँ पर दे रखा है रिक्त स्थान भरिए ये, फिर इसके बाद रेखांकित शब्दों के पर्यायवाची लिखिए ये, और इसके बाद यहाँ दे रखा है मुहावरे, तो पहले आप मुहावरा लिखेंगे, उसका अर्थ लिखेंगे और अगली लाइन में इसका प्रयोग करेंगे। इसी तरह से कान भरना जैसे यहाँ लिखा हुआ है, जैसे लोकोक्ति अर्थ और उसके अगले लाइन में प्रयोग, इसी तरह से मुहावरा अर्थ और उसके अगले लाइन में प्रयोग, दूसरा मुहावरा उसका अर्थ और अगली लाइन में उसका प्रयोग कर देंगे। फिर देखिए लोकोक्ति भी करनी है आपको, तो इसी तरह से लिखेंगे लोकोक्ति, उसका अर्थ और नेक्स्ट लाइन में उसका प्रयोग आ जाएगा। फिर इसके बाद में ये आपको कॉपी में नहीं करना, ये भी कॉपी में नहीं करना और ये भी बुक में ही करना है, यानी ये वाला पूरा पेज घाड़ा और ये और ये, ये आपको चारों कॉपी के अंदर करने हैं, मुहावरे लोकोक्तियाँ और ये पर्यायवाची शब्द और ये फिलअप्स और ये पंक्तियाँ पूरी करो। इन सबको आप अपनी कॉपी में, फेयर कॉपी में करेंगे और बाकी सब कुछ बुक में फिल करना है। I hope कि सबको समझ में आ गया हो। Thank you.